बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु वालेकुम। प्यारे दोस्तों, namaz के दौरान Sajde me ankhe band karne वालों के साथ में क्या होता है, आज के इस वीडियो में हम आपकी तवज्जो एक अहम मसले की जानिब करवाएंगे कि क्या namaz mein ankhe band karna दुरुस्त है या नहीं, और किन हालात में आंखें बंद करने की इजाज़त दी गई है, और जो लोग namaz के दौरान Sajde me ankhe band कर लेते हैं उनके साथ क्या होता है, उलमाओं ने इस हवाले से क्या दलील पेश किए हैं। इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दीन islam का दूसरा सातुन namaz है। कुरान पाक में जगह जगह इनाम के बाद सबसे ज़्यादा जिक्र namaz कायम करने का है। namaz बंदे को अपने रब के इतना करीब कर देती है कि इतनी कुर्बत किसी भी दूसरे अमल के ज़रिए और किसी भी दूसरी हालत में हासिल नहीं हो सकती। namaz कायम करने की बदौलत ही मुसलमान अल्लाह की याद, उसकी हुजूरी, उसकी हम कलामी जैसी नेमतों से फैज़ाब होता है। और sajda जो namaz में किया जाता है, ये ऐसी हालत होती है कि इंसान अपना माथा, अपनी पेशानी, जो कि इंसानी जिस्म का सबसे मैतबर हिस्सा है, अल्लाह के हुजूर में अपना माथा, अपनी पेशानी ज़मीन पर इंसान लगता है। अपनी पेशानी को ज़मीन पर क्यों लगाता है? इसलिए कि वो जाहिर करता है कि मेरी ये पेशानी अल्लाह के हुक्म के आगे ज़र हो गई है। यह मेरे रब का हुक्म था कि अपनी पेशानी को Sajde में ज़मीन पर लगाओ। या अल्लाह, मैंने तेरे हुक्म की तमील की, मैं अकड़ा नहीं, मैं इतराया नहीं, मैंने अपने जिस्म का सबसे बेहतरीन हिस्सा तेरे हुक्म की खातिर झुका दिया। यही वजह है कि सजदे इंसान को अल्लाह का मुकर्रम बना देते हैं, अल्लाह की कुर्बत हासिल हो जाती है। सजदे करने वाला इंसान अल्लाह का पसंदीदा इंसान बन जाता है। क्या दिन की रूह और बंदगी की मेराज इन चीज़ों के सिवा और भी कुछ हो सकती है? जाहिर है कि नहीं हो सकती। ईमान की जड़ों को नमी और ताजगी सिर्फ अल्लाह ताला की याद से ही मिलती है। जिस दर्द की जड़ों को नमी और ताजगी न मिले तो वो सूखने लगता है और वो फलता फूलता नहीं। इसलिए जिस शख्स का दिल अल्लाह ताला की ज़ात से गाफिल हो, उसका ईमान मुरझा जाता है। नेक और सालार शख्स सिर्फ वही हो सकता है जिसके अंदर ईमान की ताजगी मौजूद हो, जिसके दिल में अल्लाह ताला की याद घर कर गई हो। namaz की बहुत बड़ी अहमियत है। मुसलमान और काफिर में फ़र्क करने वाली namaz ही एक ऐसी चीज़ है। namaz यानी जो namaz पढ़ता है वो मुसलमान है और जो namaz नहीं पढ़ता वो काफिर है। अल्लाह अकबर।
प्यारे दोस्तों, सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कभी भी namaz क़ज़ा नहीं की। ये हमारे ज़माने की औरतें रहती है कि घर में काम ज़्यादा होता है, थकावट हो जाती है, namaz का टाइम नहीं मिलता, तिलावत का टाइम नहीं मिलता। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी बेटी सैयदा फातिमा के घर तशरीफ़ लाए। फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा namaz पढ़ रही थी, खड़ी होने लगी।
खड़ी होने लगी तो namaz के लिए धड़ाम से नीचे गिर पड़ी, फिर खड़ी होने लगी, फिर गिर पड़ी, फिर खड़ी हुई, फिर गिर पड़ी, पांच मर्तबा गिर पड़ी।
namaz के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने जिगर गोश से पूछा, अपने जिगर के टुकड़े से पूछा, ए बेटी क्या बात है? तो हज़रत फ़ातिमा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपकी बेटी का पाँच दिन से फाका है। फ़ातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा, जो कि जन्नत की सारी औरतों की सरदार है, उनका ये हाल है। अपनी बेटियों को, बहनों को हज़रत फ़ातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के किस्से सुनाया करो ताकि उनका namaz पर यकीन पैदा हो। ज़रा गौर से सुने और याद रखना कि मस्जिदों में जो लाउड स्पीकर लगे हुए हैं, यह हमें पकड़ाएंगे क़यामत के दिन। उनकी वजह से बड़ी पकड़ होगी, इंसान का बड़ा नुकसान होगा। जितनी ज़्यादा अजान सुनते हो और मस्जिद में नहीं जाते, उतना ही डबल गुनाह है। सुबह के वक्त में हर चीज़ उठती है, चरिंद हो परिंद हो, छोटी मोटी तमाम मखलूक अल्लाह का नाम लेती है। और अल्लाह तबारक व तआला ने जिनको अशरफुल मखलूकात बनाया है, वो सोते पड़े रहते हैं, आधी रात तक गाने बज रहे होते हैं। हदीस पाक में आता है, कुरान करीम में है कि दरख्तों के पत्ते भी अल्लाह का नाम लेते हैं, पत्थरों के कंकड़ भी अल्लाह का नाम लेते हैं, ज़मीन आसमान के दरमियान में समंदर का कतरा कतरा अल्लाह का नाम लेता है, दरिया का कतरा कतरा अपने अल्लाह को याद करता है। प्यारे दोस्तों, हम आपको namaz में ankhe band karne के हवाले से फुकाहा की क्या क्या राय है वो भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले ज़रूरी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला
अलैहि वसल्लम की namaz कैसी थी, इस हवाले से भी बात की जाए, क्योंकि हदीस पाक का मफहूम है कि तुम namaz वैसे ही अदा करो जैसे तुमने मुझे अदा करते हुए देखा है। तो प्यारे दोस्तों, इसीलिए ज़रूरी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की namaz की हालत के बारे में जानना चाहिए। अल्लाह के नबी किस तरह namaz अदा करते थे।
अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी रहमत खास से नवाजा और उन्हें मक्का में अंबिया से सरफराज किया। उन महबूब हस्तियों की namaz में बेपनाह मोहब्बत, खुशबू और खुशबू था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत से पहले भी गारे हिरा में काफ़ी अरसा इबादत इलाही में मसरूफ़ रहे, मगर जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐलानी नबूवत फरमाया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को namaz का हुक्म मिला और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस पर पाबंद हो गए। शुरुआत में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम छुप कर namaz अदा किया करते थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की namaz मिसाली है। आपकी namaz में हद दर्जे की मिसाल थी, गोया कि आपकी namaz काबिल थी।
आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नफली नमाज़ों में भी अल्लाह ताला की तरफ इतनी लगन और मोहब्बत से तवज्जो होते कि दुनिया के हर ख्याल से बेनियाज और बारगाह रब्बुल इज्जत के बिल्कुल करीब हो जाते। अल्लाह ताला के हुजूर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जैसी कामिल और मकबूल namaz ना कोई पढ़ सका ना कोई पढ़ सकेगा।
आप tahajjud पढ़ा करते थे और शुरू में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर namaz tahajjud फ़र्ज़ थी। उसके कुछ अरसे के बाद सुबह शाम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दो रकात पढ़ना शुरू कर दी। उसका जिक्र कुरान पाक में यूं है, सुबह शाम अपने परवरदिगार का नाम याद किया करो और रात के वक्त देर तक उसको sajda किया करो, उसकी तस्बीह किया करो। मुफस्सिरीन का कहना है कि रात को उठकर देर तक namaz पढ़ने का हुक्म एक साल तक बाकी रहा। उसके बाद रात की namaz फ़र्ज के बजाय नफिल हो गई। Tahajjud के नफिल हो जाने के बाद भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शब में कसरत से namaz पढ़ा करते थे और डी कीरत किया करते थे। बाद में जब पांच नमाजें बा जमात फ़र्ज हो गई तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आखिरी दम तक इस फरीज़े को बड़े आसान तरीके से अंजाम दिया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की namaz में इतनी आजिजी और खुशबू और खुजू होता कि उसकी मिसाल नहीं मिलती। बुखारी शरीफ में है कि एक बार एक शख्स ने हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से दरख्वास्त की कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कोई अजीब बात जो आपने देखी हो वो बयान कीजिए। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कौन सी बात अजीब ना थी, सभी बातें अजीब थीं। चुनांचे एक शब का वाकिया है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए और लेट गए। फिर फरमाया, मुझे छोड़ दो, मैं अपने रब की इबादत करूंगा। ये फरमाकर namaz के लिए खड़े हो गए और रोना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि आंसू बहकर सीने मुबारक तक आ गए। फिर रुकू किया और रुकू में भी इसी तरह रोते रहे, फिर Sajde में भी इसी तरह रोते रहे। इसके बाद Sajde में से उठाया तो उस वक्त भी रोते रहे, यहाँ तक कि हज़रत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आकर फजर की namaz के लिए आवाज़ दी। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस कदर रोते हैं, हालांकि आप मासूम हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? प्यारे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने namaz के लिए बहुत सी तकलीफ भी बर्दाश्त की। बुखारी शरीफ में है कि एक दिन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हरम शरीफ में namaz पढ़ रहे थे और कुछ बैठे मजाक कर रहे थे। अबू जहल ने कहा, काश इस वक्त कोई जाता और ऊंट की ओझड़ी निजासत समेत उठा लाता और मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब Sajde में जाते तो वो उनकी गर्दन पर डाल देता। चुनांचे उकबा ने अबू जहल की ख्वाहिश के मुताबिक एक बड़े ऊंट की ओझड़ी लाकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर डाल दी और आपको सख्त तकलीफ उठानी पड़ी। muslim शरीफ में हजरत हुज़ैफ़ा रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि एक रात मुझको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ namaz पढ़ने का इत्तेफाक हुआ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सूरह बकरा शुरू की। मैं समझा आप सो आयतों तक पढ़ेंगे, लेकिन जब आप उसको पढ़कर आगे बढ़े तो मैंने दिल में कहा, शायद आप पूरी सूरत एक ही रकात में खत्म करना चाहते हैं। चुनांचे आपने उस सूरत को खत्म किया तो मैंने ख्याल किया अब आप रुकू करेंगे, लेकिन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सूरह आले इमरान शुरू कर दी और वो भी खत्म हो गई। सूरह निशा शुरू कर दी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत ठहर ठहर कर निहायत सुकून और इत्मीनान से कीरात फरमा रहे थे और हर आयत के मजमून के मुताबिक दरमियान में तस्बीह और दुआ करते जाते। उसके बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रुकू किया और रुकू में भी कयाम के बराबर किया। फरमाया कि खड़े हुए और इतनी ही देर खड़े रहे, फिर sajda किया और Sajde में भी इतनी इस कदर देर फरमाई। हज़रत औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि एक रात में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मिसवाक किया, वजू फरमाया, namaz के लिए खड़े हो गए। मैं भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ namaz में शरीक हुआ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक रकात में पूरी सूरह बकरा पढ़ डाली, जहां रहमत की आयत आती है ठहर जाते और देर तक रहमत की दुआ मांगते रहते। सूरत के आखिर पर रुकू किया और इतनी देर तक रुकू में रहे जितनी देर सूरह बकरा की किरात में लगी थी। रुकू के बाद इतना ही तवील sajda किया। दूसरी रकात में सूरह आले इमरान पढ़ी। इसी तरह हर रकात में पूरी एक सूरत पढ़ते रहे। तो प्यारे दोस्तों, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस तरह से namaz पढ़ा करते थे। क्या हमने कभी गौर किया हम किस तरह से namaz अदा करते हैं? क्या हमारी namaz में कोई एक सूरत मुकम्मल पढ़ी जाती है? अपने गिरेबान में झांक कर देखें, फिर आपको पता चलेगा कि उम्मत मोहम्मदी में पैदा होना खुशकिस्मती तो है, लेकिन क्या हमने उनके तौर तरीकों को फॉलो किया है या नहीं? तो प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि क्या namaz में ankhe band karna सही है या नहीं। इस हवाले से उलमाए किराम ने क्या फरमाया है? अहले इल्म मुत्तफ़िका तौर पर namaz में बिला ज़रूरत ankhe band karne को मकरूह कहते हैं और काशानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कहते हैं कि यह मकरूह है क्योंकि यह सुन्नत से हटकर है, क्योंकि namaz की हालत में Sajde की जगह पर देखना शरई अमल है। चुनांचे इसी तरह आंखों का भी इबादत में हिस्सा है। मराकी अल फला के मुअल्लिक ने namaz के दौरान ankhe band karne को मकरूह कहा है। ताहा कई मसलहात का तकाजा हो तो जायज़ है, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि बाज़ औकात ankhe band karna आंखें खोले रखने से बेहतर होगा। इमाम आज बिन अब्दुस्सलाम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अपने फतवा में फरमाते हैं कि ज़रूरत के वक्त ankhe band karne की इजाज़त दी है। अगर उसे namaz में खुशू ज़्यादा पैदा होने का इम्कान हो तो ankhe बंद की जा सकती है। जबकि इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने जादुल मियाद में सराहत के साथ लिखा है कि अगर आंखें खोल कर रखना ज़रूरी है और अगर आंखें बंद करके रखने से ज़्यादा खुशू पैदा होगा, मसलन कोई ऐसी नक्शे निगार या कोई ऐसी और चीज़ मौजूद है जिससे आपका ध्यान namaz में नहीं लग रहा है, खलल पैदा होती है, तो फिर कतई तौर पर मकरूह नहीं है, बल्कि ऐसी सूरत में ankhe band karne को मुस्तहब कहना मकसीदे तौर से मकरूह कहने की निस्बत करीब तर है।
तो प्यारे दोस्तों, उलमाए किराम के फरमान के मुताबिक हमने देखा कि क्या namaz के दौरान ankhe band की जा सकती है या नहीं। बेहतर यह है कि आंखें खोलकर namaz पढ़ी जाए, क्योंकि namaz पढ़ने के दौरान sajde की जगह पर देखना ज़रूरी है। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन की समझ अता फरमाए, हमारी नमाज़ों में खुशबू और खुशू पैदा फरमाए। जिस तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी गुजारी है, उन्हीं के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने वाले बन जाए। हमारा जीना मरना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए हो, आमीन।